नमस्कारा प्लाइट सिटीज देख रहे हैं और मैं हूँ आपके साथ सौमेराथी बिहार में जोहां एक तरफ भीशन गर्मी पड़ रही है तो वहीं दूसरी तरफ लोग अब बिजली की समस्य से भी काफी जादा परिशान हैं क्योंकि दिन के पीक आवर्ज में बिजली की कटोती रहती है जहां शहरों की बात करें तो अगर 5-5 घंटी तक यहां बिजली नहीं होती तो गाउं में स्थिती और जादा खराब है चुकि वहां पर दिन के 10-12 घंटों तक बिजली गोल रहती है एक तरफ जहां बिजली इतनी जादा महंगी हो चुकी है तो वहीं दूसरी तरफ समस्या ये भी है कि जतनी बिजली की जरूरत है लोगों को उतनी उपलब्द भी नहीं कराई जा रही बिहार में पिछले दस दिनों से जो बिजली का संकट चल रहा है अब वो और बढ़ता ही जा रहा है हाल अब ये हो चुका है कि बाजार में महंगी बिजली खरीदने की बिहार की कोशिश भी सफल नहीं हो पा रही गुरुआर की शाम को बिहार ने 2000 मेगवाट बिजली खरीदने की कोशिश की लेकि उसे महज 9 Megawatt बिजली से संतोष करना पड़ा है तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि बिजली की कितनी ज्यादा कमी है हाला कि राज्य सरकार ने दो दिनों में ये भरोसा दिलाया है कि अगरे दो दिनों में बिजली का जो संकट है उसे दूर कर दिया जाएगा संकट का हाल ये है कि शहर में जहां 5 घंटे तक बिजली नहीं होती तो हैं गाउं में 10 से 12 घंटे तक ये गोल हो जाती है कुछ शेत्रों में तो 12-12 घंटे तक बिजली के दर्शन मी नहीं होते पूरे बिहार में उपलब्दता के आधार पर रोटेशन करके फिलाल बिजली दी जा रही है गाउं में अधे कटोती होती है पीक आवर में बिजली ना रहनी से लोगों को काफी जादा परिशानी भी हो रही है बाढ़, फरकक्का, कहलगा, बराउनी और दर्ली पाली बिजली घरों से बिहार के बिजली क्यापूर्ती ठप है उधर देश के एक चौथाई पावर प्लांट बंद होने की वज़े से सोला ऐसे राज हैं जहां पर दस-दस घंटे तक बिजली ना रहने की समस्या रहती है सबसे जादा जो दिक्कते हैं वो यूपी और जारखन में है इसके लावत जम्मू कश्मीर, राजस्थान, हर्याना, उत्राखन, महराश्ट्र, गुजराद और एंपी में ये कटवती देखी जा रही है कोल इंडिया ने स्विकार किया है कि वो बिजली प्लांट के लिए रोजाना कोईले की मांग 22 लाख टन तक पहुँचा चुका है आपको पता दे कि गर्मी के चलते मांग बढ़ने से बिहार में बिजली की किल्लत कम होने का नाम भी नहीं ले रहे अब लोग काफी जादा परिशान हो रहे हैं देश शाम बिजली की डिमार 6000 मेगावाट के उपर भी पहुच गई थी लेकिन उसके मुकाबले सप्लाइ करीब 5000 मेगावाट ही होने से लगबग 1000 मेगावाट बिजली की किल्लत अब भी रही इसके चलते शेहर से लेकर गावं तर बिजली जो है वो काफी काफी जादा देर तक नहीं रह रही है और ऐसे में लोगों को बहुत परिशानी भी हो रही है क्योंकि जिससा आपके गर्मी है जोहां एक तरफ लोगों को लेकर लोगों को ये समझाया जा रहा है कि अब अपने घरों से बाहर कम से कम निकले तो वही अगर लोग घरों के अंदर बैटते हैं तो विजली ना होने के वज़े से घर के अंदर भी लोग बहुत जादा गर्मी से परिशान हो रहे हैं और ऐसे में विजली की किल्लत खत्म होने का कही नाम भी नहीं ले रही हाला कि राज्यसरकार ने बरोसा दिलाया है कि दो दिनों में ये समस्या खत्म हो जाएगी लेकिन ये होती है या नहीं ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा आप बाकी की वीडियोज के लिए चानल के साथ बने रहे अगर इस वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चानल को सब्सक्राइब करें लाइक सिटीज के साथ आप ट्विटर पर जोड़ सकते हैं धन्यवाद